हेलो डियर स्टूडेंट, कैसे हैं सब आप लोग? उम्मीद करता हूं आप सभी के सभी लोग बहुत ही बढ़िया होंगे और आप लोगों का पढ़ाई भी बढ़िया चल रहा होगा। आज के इस वीडियो में हम क्या बात करेंगे, हम बात करेंगे NCERT Exercise 7.1 जो कि coordinate geometry का है, उन सभी के सभी क्वेश्चन को क्या करेंगे हम यहाँ पे सॉल्व करेंगे। तो उम्मीद मैं आप लोगों से यही करता हूँ कि आप लोगों ने जो ये एक्सरसाइज नंबर 7.1 के क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए जो हम लोगों ने कंसेप्ट के ऊपर वीडियो बनाए थे वो आप लोगों ने कंसेप्ट अवश्य देखे होंगे। कंसेप्ट अगर अच्छे से समझ में आ गया तो फिर क्वेश्चन में कोई दम नहीं रहता है, ठीक है। तो बढ़ते हैं आप भाई नेक्स्ट 7.1 के क्वेश्चन की तरफ, ठीक है ना। और इसमें टोटल जो हमको क्वेश्चन दिया गया है इस एक्सरसाइज में वो हमारे पास कितने टोटल हैं, आठ क्वेश्चन यहाँ पे शायद, हाँ आठ क्वेश्चन यहाँ पे क्या है दिए गए हैं और उन आठों क्वेश्चन को क्या करना है यहाँ पे हमको सॉल्व करना है। तो स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। पहले क्वेश्चन में आपको यहाँ पे तीन क्वेश्चन दिया गया है, बारी बारी से यहाँ पे सॉल्व करते हैं। तो पहले का सॉल्यूशन अगर हम लोग बात करें तो देखो इसमें पूछा क्या किया गया है। सबसे पहले तो इसको हम लोग यहाँ पे समझ लेते हैं कि आखिर पूछा क्या गया है। Find the distance between following pairs of point, ठीक है ना। हमारे पास भाई पेयर में पॉइंट दिए गए हैं और इनके बीच का क्या करना है, हमको डिस्टेंस निकालना है। तो अगर मैं पहले सॉल्यूशन के बारे में बात करूं तो पहला सॉल्यूशन के कोऑर्डिनेट क्या दिया गया है, two comma three and four comma one. ये क्या है, पहले हमको क्या दिया गया है, पेयर्स ऑफ पॉइंट दिया गया है यहाँ पे, ठीक है ना। अच्छा, तो सबसे पहले मान लेते हैं कि ये जो है हमारे पास let let the point let the point B क्या हो जाएगा भाई, मान लेते हैं ये ए है वो कितना है टू कॉमा थ्री है और इसको बी मान लेते हैं वो कितना है फोर कॉमा वन। आप कुछ भी मान सकते हैं, ठीक है ना। मैंने हमको ए और बी अच्छा लगा तो मैंने ए और बी मान लिया यहाँ पर, ठीक है। अब इन दोनों के बीच की दूरी कैसे निकालेंगे यहाँ पे, तो भाई दूरी का फॉर्मूला क्या होता है, डिस्टेंस बिटवीन टू पॉइंट का फॉर्मूला क्या होता है, वो होता है क्या हमारे पास x two minus x one का होल स्क्वायर प्लस में y two minus y one का होल स्क्वायर, ठीक है। अब इस कोऑर्डिनेट में हमारे पास कौन x1 है कौन y1 है, सबसे पहले इस यहाँ पर लिख लेते हैं। तो पहले वाले में क्या है, ये x1 होगा और ये यहाँ पे y1 होगा, ये पॉइंट x2 और ये पॉइंट y2, x1 y1 x2 y2 मिल गया। मैं इन सभी वैल्यू को जब इस फॉर्मूले पर रखूंगा तो ए बी के मतलब ए बी मिल जाएगा, जो कि डिस्टेंस बिटवीन टू पॉइंट का फॉर्मूला है। x2 की वैल्यू कितनी है यहाँ पे फोर है, माइनस एक्स वन की वैल्यू कितना है टू और इसका क्या कर देंगे स्क्वायर कर देंगे, प्लस वाई टू कितना है यहाँ पे वन माइनस वाई वन की वैल्यू कितनी है थ्री, इसका क्या कर देंगे स्क्वायर कर देंगे यहाँ पे। तो A B is equal to कितना हो जाएगा, तो A B is equal to हो जाएगा चार में से दो गया दो, और दो का क्या हो जाएगा square plus one minus three कितना हो जाएगा माइनस टू, और माइनस टू का स्क्वायर कर देंगे यहाँ पे। तो ए बी का वैल्यू यहाँ पर कितना मिल जाएगा, ए बी का वैल्यू मिल जाएगा कितना, टू का स्क्वायर करेंगे तो फोर, तो भी फोर आएगा, और निगेटिव नंबर का आप स्क्वायर करेंगे तो भी क्या आने वाला है, पॉजिटिव ही आने वाला है, तो ये भी क्या आएगा हमारे पास, फोर ही आएगा। तो ये कितना आ गया हमारे पास, अंडर रूट में चार और चार कितना हो गया, आठ हो गया, जिसको हम लिख सकते हैं A B is equal to two under root में टू लिख सकते हैं यहाँ पर, मतलब दो दोना का चार दोना आठ, ऐसे करके हम लिख सकते हैं। और आगे हम लिख देंगे ये डिस्टेंस है तो इसका हम यूनिट्स लिख देंगे यहाँ पे, ठीक है ना। इसका मतलब कि ए और बी पॉइंट के जो बीच का जो दूरी है वो कितना है भाई, टू रूट टू यूनिट्स है यहाँ पे, ठीक है। अच्छा, अब देखिए यहाँ पे क्या है सेकंड क्वेश्चन यहाँ पे, तो सेकंड क्वेश्चन में क्या बोला जा रहा है, पहला ही क्वेश्चन का सेकंड पार्ट है। तो इसमें दिया है पहला पेयर्स फाइव सेवन और यहाँ पर दिया है माइनस वन कॉमा थ्री। ये क्या है हमारे पास, पेयर्स ऑफ पॉइंट है, इनके बीच का क्या करना है, डिस्टेंस निकालना है, ठीक है ना। तो मान लेते हैं कि ये पॉइंट ए है और ये पॉइंट क्या है भाई, बी है, मतलब कि हमारे पास क्या होगा, ये पहला पॉइंट ए होगा जिसका कोऑर्डिनेट दिया है माइनस फाइव कामा सेवन, और एक पॉइंट यहाँ पे बी होगा जिसका कोऑर्डिनेट कितना दिया है, माइनस वन कॉमा थ्री दिया है यहाँ पे। और इन दोनों के बीच का क्या करना है, मुझे डिस्टेंस निकालना है। तो डिस्टेंस निकालने कौन सी बड़ी बात है, वही फॉर्मूला लगा देंगे यहाँ पे। तो डिस्टेंस बिटवीन टू पॉइंट, अच्छा अगर थोड़ा सा अब आपको नॉलेज एक और ऐड कर दे यहाँ पे कि जो डिस्टेंस बिटवीन टू पॉइंट का फॉर्मूला होता है, डिस्टेंस बिटवीन टू पॉइंट का जो फॉर्मूला होता है, डिस्टेंस बिटवीन टू पॉइंट का फॉर्मूला होता है दो होता है। पहला क्या, अगर यहाँ पे हम ए बी डिस्टेंस निकाल रहे हैं तो वो क्या हो जाएगा, ये हो जाता है x two minus x one का होल स्क्वायर प्लस में y two minus y one का होल स्क्वायर। कुछ लोग ये वाला फॉर्मूला याद करते हैं, कुछ लोग क्या सा फॉर्मूला याद करते हैं, A B is equal to under root में x one minus x two का होल स्क्वायर प्लस में y one minus y two का होल स्क्वायर। जिसको जो फॉर्मूला याद होगा वो क्वेश्चन वैसे भी कर सकते हैं। क्यों, देखा जाए यहाँ पे कि भाई आप x two minus x one करोगे, जैसे यहाँ पर क्या है हमारे पास कि x two minus x one क्या होगा, यहाँ पे देखा जाए तो एक्स टू चार में से दो गया, दो होगा, तो दो का स्क्वायर करोगे तो कितना यहाँ पे आया था, चार आया था यहाँ पे, ठीक है ना। अच्छा, अगर आप x one minus x two कर दोगे, मतलब दो माइनस चार, दो माइनस चार करोगे तो कितना आ जाएगा, माइनस दो, और माइनस दो का स्क्वायर करोगे, माइनस दो का स्क्वायर करोगे तो फिर भी क्या आ जाएगा, चार आ जाएगा। इसका मतलब कि, इसका मतलब ये हुआ कि आप x two minus x one का होल स्क्वायर बोलो या फिर x one minus x two का होल स्क्वायर बोलो, बात क्या है, बराबर है। तो आप किसी भी फॉर्मूले से क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो। मुझे ये फॉर्मूला बढ़िया लगता है, इसलिए मैं हर एक क्वेश्चन को इस वाले फॉर्मूले से क्या करूंगा, सॉल्व करूंगा, ठीक है। चलिए, तो ए बी निकालना है यहाँ पर से, पहले ए बी जो निकालना है, पहले इसके कोऑर्डिनेट लिख देते हैं, कौन एक्स वन है कौन वाई वन है। तो पहले ए आ रहा है तो ये कोऑर्डिनेट हो जाएगा x one comma y one, और ये क्या हो जाएगा एक्स टू और ये वाई टू। पहले आता है एब्सिसा, इसके बाद आता है ऑर्डिनेट यहाँ पे, ठीक है। तो देखते हैं एक्स वन, यहाँ पे क्या है एक्स टू, एक्स टू के वैल्यू कितना है minus one, minus x one की वैल्यू कितनी है यहाँ पे माइनस में फाइव का होल स्क्वायर प्लस में वाई टू कितना यहाँ पे है, वाई टू है हमारे पास थ्री माइनस वाई वन कितना है सेवन, इसका क्या कर देंगे होल स्क्वायर कर देंगे। तो ए बी का जो वैल्यू आएगा वो कितना आएगा यहाँ से निकाल सकते हैं।
माइनस वन और माइनस माइनस मल्टीप्लाई कर देंगे तो यहाँ पर क्या बन जाएगा, प्लस बन जाएगा, यहाँ पर क्या बन जाएगा, प्लस बन जाएगा। और प्लस पाँच और माइनस एक कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा, चार का स्क्वायर करेंगे तो कितना हो जाएगा, सोलह हो जाएगा, प्लस तीन में सात गया कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा, माइनस चार होगा और माइनस चार का भी स्क्वायर करेंगे तो कितना आएगा, सोलह ही आएगा। इसका मतलब कि अगर आप यहाँ पे सोलह और सोलह को ऐड कर देंगे तो क्या मिल जाएगा आपको, बत्तीस मिल जाएगा। और इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो, फोर चार चौक सोलह और दोना का बत्तीस, ठीक है ना। यहाँ पर आप बत्तीस को फोर रूट टू भी आप लिख सकते हैं। तो ए बी बराबर कितना आ गया, A B is equal to आ गया four root four root four root में टू यूनिट्स आ गया। इसका मतलब कि ए और बी के बीच का डिस्टेंस कितना है, फोर रूट टू यूनिट्स है, ठीक है। तो यहां तक आपको कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए, ठीक है। अच्छा, अब मूव करते हैं किसके तरफ, अब हम मूव करते हैं किसके तरफ भाई, क्वेश्चन नंबर तीसरे की तरफ, जो कि आपको पहला क्वेश्चन में ही तीन क्वेश्चन था। तो ए बी और माइनस ए और माइनस बी के बीच में क्या करना है, डिस्टेंस निकालना है। तो सबसे पहले क्या करिए, आप अपने वीडियो को पॉज करिए और खुद से एक बार क्वेश्चन को ये ट्राई करिए, बढ़िया क्वेश्चन है ये, ठीक है। चलिए, तो सबसे पहले इसके हम कोऑर्डिनेट मान लेंगे कि ये भाई ये पहला वाला ए का है और दूसरे वाला क्या है, बी के कोऑर्डिनेट यहाँ पर है। मतलब पहला कोऑर्डिनेट क्या दिया है, ये ए कॉमा बी दिया है, और दूसरा जो कोऑर्डिनेट दिया गया है, दूसरा जो कोऑर्डिनेट दिया गया है वो कितना दिया गया है यहाँ पे, बी का जो कोऑर्डिनेट दिया गया है वो दिया है minus A comma minus B दिया गया है। क्या दिया गया है, minus A comma minus B दिया गया है। इनके बीच का डिस्टेंस निकालना है तो मुझे distance formula लगाना पड़ेगा। Distance formula क्या होता है, तो मैं देखो बार बार मैं इसलिए लिख रहा हूं ताकि आपके दिले दिमाग, दिले दिमाग गुद्दे फेफड़े में क्या हो जाए भाई, स्टोर हो जाए, इसलिए मैं क्या कर रहा हूं, बार बार फॉर्मूले को लिख रहा हूं। और आप लोगों से मैं मतलब कि गुजारिश यही करता हूं कि आप लोग भी जब भी क्वेश्चन सॉल्व करो तो फॉर्मूलों को, फॉर्मूले जितने भी हैं उनको लिख लिख के क्या कर दो, याद करो एकदम, ताकि कभी भी आपसे कोई बंदा दो बजे रात को उठाकर पूछ दे कि बताओ भाई दो, दो पॉइंट के बीच का डिस्टेंस कितना होता है, तो तुरंत वहां पे बता दो कि X two minus X one का whole square plus Y two minus Y one का होल स्क्वायर। आ रही है बात समझ में? चलिए, तो ए बी की वैल्यू अब देखो ये हमारे पास क्या है, एक्स वन का पॉइंट है, ये वाई वन है, ये हो जाएगा एक्स टू और ये क्या हो जाएगा वाई टू, ठीक है ना। अब वैल्यू को बस सिर्फ और सिर्फ क्या करना है, पुट कर देना है। तो ए बी इक्वल टू क्या हो जाएगा, एक्स टू क्या है भाई हमारे पास, एक्स टू है minus A minus X one की वैल्यू क्या है, ए का होल स्क्वायर प्लस में वाई टू का वैल्यू कितना है यहाँ पर, वाई टू का वैल्यू है minus B minus Y one की वैल्यू कितनी है, तो यहाँ पर क्या है बी, इसका क्या हो जाएगा होल स्क्वायर हो जाएगा। तो A B is equal to क्या हो जाएगा यहाँ पर, A B is equal to minus A और माइनस ए, माइनस ए और माइनस ए कितना हो जाएगा माइनस टू ए, और इसका क्या कर देंगे हम लोग यहाँ पे स्क्वायर कर देंगे प्लस में। अब यहाँ पर क्या हो जाएगा माइनस बी और माइनस बी कितना हो जाएगा माइनस में टू बी, और इसका क्या कर देंगे स्क्वायर कर देंगे यहाँ पे।
तो A B is equal to क्या हो जाएगा, अंडर रूट में माइनस टू ए का स्क्वायर करेंगे या फिर टू ए का स्क्वायर करोगे, हमेशा क्या आएगा, पॉजिटिव ही आएगा यहाँ पे। तो ये कितना आ जाएगा, टू का स्क्वायर करोगे तो कितना हो जाएगा, फोर हो जाएगा, और ए का करोगे तो ए स्क्वायर हो जाएगा, फोर ए स्क्वायर प्लस में टू का स्क्वायर करोगे तो कितना हो जाएगा, फोर, और बी स्क्वायर करोगे तो यहाँ पे बी स्क्वायर आ जाएगा यहाँ पे, ठीक है। मैं यहाँ से क्या कर लेता हूँ, मैं यहाँ से क्या कर लेता हूँ कि अंडर रूट मैं यहाँ से इसमें चार कॉमन कर लूँगा तो यहाँ पर क्या मिलेगा, A square plus B square मिलेगा, और चार जब बाहर निकालेंगे रूट से तो कितना बन के निकलेगा, वो बन के निकलेगा टू, और अंदर क्या बचेगा, ए स्क्वायर प्लस में बी स्क्वायर। यही क्या हो गया हमारे पास, इन दोनों पॉइंट के बीच की दूरी हो गया कितना, two under root A square plus B square, ठीक है। तो अब हम क्या करते हैं, मूव करते हैं अपने सेकंड क्वेश्चन की तरफ और देखते हैं सेकंड क्वेश्चन में क्या बोला जा रहा है। तो स्टूडेंट मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर दूसरे की तरफ। क्वेश्चन नंबर दूसरा क्या है, देखिए यहां पर ध्यान से। Find the distance between two point, find the distance between the point zero zero and thirty six comma fifteen, ठीक है ना। इनके बीच का क्या करना है, हमको डिस्टेंस निकालना है। Can you now find the distance between the two town A and B discuss in 7.2, ठीक है ना। 7.2 में मतलब सेक्शन है एक आपका, ठीक है ना। वहां पे हम लोग जब distance formula कैलकुलेट करते हैं तो वहां पर क्या है, यहाँ पर एक टाउन ए है और वहां पर एक टाउन बी है। तो जनरली हमको क्या करना है, टाउन ए और बी के बीच का दूरी निकालना है, ठीक है ना। मतलब एक पॉइंट कहाँ पे है आपका, ओरिजिन पर है, और दूसरा पॉइंट क्या है यहाँ पर, B point thirty six, thirty six comma fifteen है यहाँ पे। तो जनरली क्या बोला गया है कि इन दोनों पॉइंट के बीच की क्या करना है, हमको दूरी को निकालना है, ठीक है ना। तो हम लोग दूरी को निकाल सकते हैं यहाँ पे, हम लोग यहाँ पे सॉल्यूशंस करते हैं, ठीक है, दूरी निकालते हैं यहाँ पे। तो डिस्टेंस बिटवीन टू पॉइंट का फॉर्मूला क्या होता है, distance between, distance between two point का फॉर्मूला ही क्या करना है, सिर्फ और सिर्फ हमको इसमें अप्लाई कर देना है। तो डिस्टेंस बिटवीन टू पॉइंट क्या हो जाएगा भाई, पहला पॉइंट क्या है जीरो कामा जीरो और दूसरा पॉइंट क्या है हमारे पास थर्टी सिक्स कॉमा फिफ्टीन है, ठीक है ना। अब हमारे पास क्या है, दो पॉइंट दिए गए हैं ए और बी, ये ए है और ये बी है, इनके बीच का दूरी निकालना है। तो ये क्या है आपका एक्स वन, ये क्या है आपका वाई वन, ये पॉइंट एक्स टू और ये एक point Y two. Distance between two point का फॉर्मूला लगा देंगे, कितना होता है X two minus X one का होल स्क्वायर, ठीक है। तो कितना हो जाएगा थर्टी सिक्स माइनस जीरो का होल स्क्वायर प्लस में, और ये कितना हो जाएगा वाई टू, वाई टू कितना हो जाएगा पंद्रह माइनस जीरो का होल स्क्वायर, ठीक है। यहाँ पे चलिए, तो A B is equal to क्या आ जाएगा, A B is equal to under root में थर्टी सिक्स का होल स्क्वायर प्लस में पंद्रह का होल स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। इसका हम लोग स्क्वायर करेंगे, आप लोग क्या करना नोटबुक में thirty six into thirty six करना, मैं यहाँ पे कैलकुलेटर में कर लेता हूँ यहाँ पर, ठीक है, ताकि समय ना लगे। Thirty six into thirty six जब करेंगे तो कितना आएगा यहाँ पे वन टू नाइन सिक्स आ जाएगा प्लस में। अब मैं कर, क्या करता हूँ, पंद्रह गुणे पंद्रह करके देख लेता हूँ। पंद्रह गुणे पंद्रह जब करेंगे तो कितना होगा, दो सौ पच्चीस होगा यहाँ पे, ठीक है। अगर मैं इन दोनों को जोड़ दूंगा यहाँ पे तो ए बी को जब मैं जोड़ूंगा दो सौ पच्चीस में मैं जोड़ देता हूँ यहाँ पर कितना बारह सौ।
छियानवे अगर मैं जोड़ता हूँ तो कितना आता है, पंद्रह सौ इक्कीस आता है। और 1521 का अगर मैं स्क्वायर रूट निकालूंगा तो कितना आएगा यहाँ पे, ये जो 1521 आया है ये कितना होता है, उनतालीस का रूट होता है। यहाँ पर कितना होता है, उनतालीस का रूट होता है। तो उनतालीस यूनिट क्या आ गया आपका, ए और बी, मतलब टाउन ए और टाउन बी के बीच का डिस्टेंस कितना है आपका, 39 यूनिट्स है यहाँ पे, ठीक है। अच्छा, बढ़िया क्वेश्चन था ये। क्वेश्चन नंबर दूसरा, मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर तीसरे की तरफ, ठीक है। तो इसको मैं यहाँ से इरेज करता हूँ और क्वेश्चन नंबर तीसरे को भी देख देता हूँ। यहाँ पर हम लोग देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर तीसरे को भी, ठीक है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर तीसरा क्या है यहाँ पर देखते हैं। क्वेश्चन नंबर तीसरे में बोला जा रहा है क्या, determine if the point one comma five, two comma three and minus two comma minus eleven are collinear, ठीक है ना। इसका मतलब क्या है कि भाई हमको यहाँ पे तीन पॉइंट दिए गए हैं और हमको पता लगाना है कि तीनों के तीनों पॉइंट क्या है भाई यहाँ पे कोलिनियर है। कोलिनियर का मतलब क्या होता है देखते हैं, यहाँ पे समझते हैं। पहला पॉइंट क्या दिया गया है यहाँ पे, पहला यहाँ पर पॉइंट क्या दिया गया है कि ए जो मान लेते हैं, प-, पहला पॉइंट क्या दिया है, वन कमा फाइव दिया है। लेट कर लिए कि पहला पॉइंट क्या है ए वन कमा फाइव। दूसरा जो पॉइंट बी है वो कितना दिया है यहाँ पर टू कॉमा थ्री, और तीसरा पॉइंट जो सी है वो कितना दिया है minus two comma minus eleven. और हमको यहाँ पे क्या करना है भाई, यहाँ पर डिटरमाइन करना है, पता लगाना है कि जो तीनों के तीनों पॉइंट है आपस में कैसे हैं, कोलिनियर है या नहीं है। कोलिनियर का मतलब क्या होता है कि तीनों के तीनों पॉइंट क्या एक ही लाइन में लाई कर रहे हैं। ऐसा क्वेश्चन हम लोगों ने कंसेप्ट में देखा था, यहाँ पर भी देख लेते हैं। तो देखना यहाँ पर क्या कि अगर हमारे पास मान लेते हैं तीन पॉइंट हैं ए बी और यहाँ पे क्या सी, अगर ए बी सी तीन पॉइंट है तो अगर ये तीनों पॉइंट आपस में कोलिनियर होंगे तो इसके लिए कंडीशंस क्या होती है कि अगर मैं कोई भी दो साइड का सम करता हूँ A B plus B C, A B plus B C, तो किसके बराबर आना चाहिए, कंप्लीट ए सी के बराबर आना चाहिए। यही कंडीशंस होता है कोलिनियरिटी का कि अगर मैं A B plus B C को ऐड करूंगा तो ए सी के बराबर आना चाहिए। अगर ऐसा आता है तो हम बोल देंगे क्या कि तीनों पॉइंट एक ही लाइन पे लाई कर रहे हैं। अगर ऐसा नहीं आता है तो हम लोग तुरंत नकार देंगे कि भाई ये तीनों के तीनों पॉइंट एक ही पॉइंट पे लाई, एक ही लाइन पे लाई नहीं कर रहे हैं। तो देखते हैं पहले ए बी डिस्टेंस निकाल के, ए बी निकालेंगे, ए का कोऑर्डिनेट कितना है भाई, ये एक्स वन, ये वाई वन, बी है, बी है तो ये एक्स टू और ये वाई टू, ठीक है ना। पहले ए बी अगर है तो पहले मैं ए को यहाँ पे लिखूंगा एक्स वन वाई वन और बी वाले पॉइंट को क्या लिख दूंगा, ये एक्स टू है और ये क्या है वाई टू है। तो ए बी के बीच का डिस्टेंस निकाल लेते हैं। फॉर्मूला क्या होता है भाई यहाँ पे x two minus x one का होल स्क्वायर प्लस में y two minus y one का होल स्क्वायर, यही फॉर्मूला होता है। तो अगर मैं इस पर वैल्यू पुट करूंगा तो A B is equal to under root में कितना हो जाएगा x two minus x one, x two का वैल्यू कितना है यहाँ से देखिए टू है, माइनस एक्स वन की वैल्यू कितना है यहाँ पे वन, इसका क्या कर देंगे स्क्वायर, प्लस में वाई टू का वैल्यू कितना है यहाँ पे थ्री है, माइनस वाई वन की वैल्यू कितना है यहाँ पे फाइव, इसका भी क्या कर देंगे यहाँ पे हम स्क्वायर कर देंगे। तो ए बी बराबर कितना आ जाएगा अंडर रूट में, ये देखो कितना आ जाएगा, दो में से एक गया एक और एक का स्क्वायर करेंगे तो एक ही आएगा।
और तीन में से पाँच गया माइनस दो, माइनस दो का स्क्वायर करेंगे तो कितना आएगा, चार ही आएगा। इसका मतलब कि ये कितना आ गया यहाँ पे अंडर रूट में फाइव आ गया। ये क्या निकाले हम लोगों ने, ए बी निकाले। अब मैं क्या निकाल सकता हूँ, यहाँ से बी सी निकाल सकता हूँ। तो अब बी के कोऑर्डिनेट क्या मान लीजिए आप, बी वाले को मान लीजिए बी और सी के बीच का डिस्टेंस निकालना है। तो अब आप इसको एक्स वन मान लो, इसको वाई वन मान लो, इसको आप एक्स टू मान लो, इसको वाई टू मान लो, और दोनों के बीच का डिस्टेंस वाला फार्मूला लगा दो, डिस्टेंस बिटवीन टू पॉइंट का फार्मूला लगा देंगे तो आंसर आपका क्या हो जाएगा, आ जाएगा बी सी बराबर आ जाएगा। तो देख लेते हैं भाई एक्स टू क्या है हमारे पास, माइनस टू है, X two minus X one का होल स्क्वायर प्लस में Y two Y two, Y two क्या है भाई, माइनस इलेवन, माइनस इलेवन है, Y two minus Y one का होल स्क्वायर। तो B C is equal to क्या हो जाएगा यहाँ पर देखें तो माइनस दो और माइनस दो कितना हो जाएगा, माइनस चार, माइनस चार का स्क्वायर करेंगे तो कितना हो जाएगा सोलह, प्लस में माइनस ग्यारह माइनस तीन करेंगे तो माइनस कितना हो जाएगा चौदह, और माइनस चौदह का स्क्वायर कितना होता है, माइनस चौदह का स्क्वायर कितना होता है भाई, चार चौके सोलह के छः हासिल एक, चौदह का में चौदह, चार का में चार और एक पाँच, एक चार चार, एक में एक छः नौ, एक सौ छियानवे, ठीक है, एक सौ कितना होता है छियानवे होता है। तो बी सी इक्वल टू कितना हो जाएगा यहाँ पे, छः और छः बारह का दो हासिल एक, नौ एक दस एक ग्यारह का एक और एक एक दो, दो सौ बारह हो गया यहाँ पे, ठीक है ना। अच्छा ये बी सी का वैल्यू आ गया यहाँ पे। अब क्या करते हैं भाई, बी सी के आगे अब हम क्या निकालते हैं, ए सी निकालते हैं। ए सी का वैल्यू कितना आएगा, ए और सी, तो ए वाले को मान लो एक्स वन वाई वन और सी वालों को मान लो एक्स टू वाई टू, ठीक है ना। तो अब यहाँ पर फार्मूला लगा दो, क्या फार्मूला होता है यहाँ पे, फार्मूला ये होता है X two minus X one का होल स्क्वायर प्लस में वाई टू क्या है भाई यहाँ पे, Y two minus Y one, Y two minus Y one का होल स्क्वायर, ठीक है, Y two minus Y one का whole square. A C is equal to कितना हो जाएगा यहाँ पे, तो माइनस दो और माइनस एक कितना हो जाएगा यहाँ पे, माइनस तीन, माइनस तीन का स्क्वायर करेंगे तो कितना हो जाएगा नौ हो जाएगा, प्लस माइनस ग्यारह और माइनस पाँच करेंगे तो माइनस सोलह, माइनस सोलह का स्क्वायर करेंगे तो कितना हो जाएगा, देख लेते हैं यहाँ पे माइनस सोलह का स्क्वायर, सोलह इंटू सोलह करेंगे तो कितना आ जाएगा दो सौ छप्पन आ जाएगा। इसको जब आप ऐड करोगे कितना हो जाएगा भाई, दो सौ छप्पन प्लस नौ ऐड करोगे तो कितना हो जाएगा दो सौ पैंसठ, दो सौ पैंसठ हो जाएगा ये, ठीक है ना। अब अगर हम लोग ध्यान से समझें तीनों वैल्यू को, ए बी और बी सी को ऐड करूंगा तो क्या ए सी के बराबर आएगा या नहीं आएगा। तो देखो इसके पीछे का कंसेप्ट क्या है। अगर आप रूट फाइव को एग्जैक्ट लिखोगे, अगर क्या करोगे रूट फाइव में अगर फाइव का रूट एग्जैक्ट निकालोगे तो कितना आएगा यहाँ पे, इसका वैल्यू आएगा टू पॉइंट टू थ्री आएगा यहाँ पे, ठीक है ना। अच्छा अगर आप बी सी का निकालते हो, बी सी कितना है दो सौ बारह, तो दो सौ बारह का रूट निकालोगे तो कितना आएगा यहाँ पे, ये आएगा आपका fourteen, fourteen point five six में दो ही डिजिट तक यहाँ पे लिख रहा हूँ। और अगर आप एसी का निकालोगे, एसी कितना है दो सौ पैंसठ, तो दो सौ का जब स्क्वायर रूट निकालोगे तो ये किसके बराबर आएगा, ये आएगा आपका सोलह दशमलव दो सात के बराबर आएगा, ठीक है। अब क्या करते हैं, तीनों को हम ऐड करते हैं, मतलब ए बी और बी सी को ऐड किया जाए तो क्या ए सी के बराबर आ रहा है या नहीं आ रहा है, चेक कर लेते हैं। तो चेक कर लेते हैं भाई, A B, A B plus B C क्या ए सी के बराबर आ रहा है या नहीं आ रहा है। तो ए बी कितना है भाई यहाँ पे 2.23 है, ए बी कितना है 2.23 प्लस बी सी की वैल्यू कितना है यहाँ पे चौदह दशमलव छप्पन। तो अगर जोड़ते हैं देखते हैं क्या ए सी के बराबर आ रहा है कि नहीं। तो अगर मैं ऐड करूंगा यहाँ पे तो कितना हो जाएगा, छः तीन नौ हो जाएगा, पाँच और दो सात हो जाएगा, पॉइंट ये कितना हो जाएगा चार दो छः और एक, सोलह दशमलव सात नौ। लेकिन यहाँ पर देखिए सोलह दशमलव क्या है, टू सेवन है, क्या बराबर है, नहीं बराबर है। तो हम लोग यहाँ पर क्या बोल देंगे कि जो ए बी, यहाँ पर क्या बोल देंगे कि जो A B plus B C कर रहे हैं तो ए सी के बराबर नहीं आ रहा है। अगर नहीं आ रहा है तो तुरंत क्या हो जाएगा कि the given point A B C और not lie on the same plane. ये जो A B C D, A B C point है वो क्या है भाई, एक सेम लाइन पे लाई नहीं कर रहे हैं, इसलिए हम लोग क्या बोल देंगे कि ये कैसे पॉइंट है, नॉन कोलिनियर पॉइंट है। कैसे पॉइंट है, नॉन कोलिनियर पॉइंट है। अगर A B plus B C करने पर अगर ए सी के बराबर आ जाता, आ रही बात समझ में, अगर आप ऐसा भी पॉइंट लिए हैं, पहले आप मान लिए हैं बी, फिर मान लिए हैं ए और इस बार सी माने हैं, तो इस बार बी ए प्लस में ए सी करने पर किसके बराबर होना चाहिए, बी सी के बराबर होनी चाहिए। तो आप पॉइंट कैसे भी रख सकते हैं, ये नहीं कि पहले ए ही रखना है, बी ही रखना है, सी ही रखना है। मेन अल्टीमेट आपको समझना क्या है कि हमको इस वाले को जोड़ना है प्लस इस वाले टुकड़े को जोड़ना है तो पूरे इसके बराबर आना चाहिए। नहीं आएगा तो मैं बोल दूंगा क्या कि hence the given point does not lie on the same line, it means that point are non collinear. तो यहाँ पर बोल देंगे क्या कि भाई the point A B C are point, point A B C R क्या है भाई, नॉन कोलिनियर है। कैसे है, नॉन कोलिनियर पॉइंट है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर तीसरा आई होप आपको समझ में अच्छे से आ गया होगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर चौथे की तरफ बढ़ते हैं और क्वेश्चन नंबर चौथा देखो भाई बहुत बड़ा क्वेश्चन है, ठीक है, तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है। क्वेश्चन नंबर फोर, क्वेश्चन नंबर नहीं, क्वेश्चन नंबर फोर्थ बड़ा नहीं है, क्वेश्चन नंबर फिफ्थ बड़ा है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर्थ तो क्या है यार, एकदम छोटा सा प्यारा सा नन्हा सा क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ बढ़ते हैं, but before that let me wipe this off, please take an screenshot. Move करते हैं अपने क्वेश्चन नंबर फोर्थ की तरफ। क्वेश्चन नंबर फोर्थ क्या बोला जा रहा है, इस क्वेश्चन को समझते हैं। Check whether five comma minus two, six comma four and seven comma minus two are the vertices of isosceles triangle. ठीक है ना, हमको क्या चेक करना है, चेक ये करना है कि अगर हमारे पास एक आइसोसेलेस ट्रायंगल है कि नहीं है, हमको पता लगाना है। तो वर्टिसेस दिए गए हैं, मान लीजिए कि हमारे पास लेट, लेट कर लेते हैं A five comma minus two, B क्या है भाई six comma four and, and C कितना है seven comma minus two are the vertices, are the Vertices are the vertices of an triangle. मान लेते हैं क्या है कि जो तीनों पॉइंट दिए गए हैं, तीनों वर्टिसेस दिए गए हैं ए बी सी, ये क्या है किसी ट्रायंगल का वर्टिसेस हैं। तो ये मान लेते हैं ए है, ये मान लेते हैं बी और ये मान लेते हैं सी। ए का कोऑर्डिनेट कितना दिया है, फाइव कामा माइनस टू दिया गया है। बी का जो कोऑर्डिनेट दिया गया है वो सिक्स कामा फोर दिया गया है और सी का जो कोऑर्डिनेट दिया गया है वो कितना दिया है, सेवन कामा माइनस टू दिया गया है। यहाँ पर क्या है कि किसी भी ट्रायंगल का आपको तीन वर्टिसेस दे दिया गया है, ए बी और सी आपको यहाँ पर दे दिया गया है। हमको क्या निकालना है भैया, तो हमको निकालना ये है कि क्या ये वर्टिसेस जो दिए गए हैं, क्या अगर मैं यहाँ पे साइड निकालूं तो अगर हमारे पास तीनों साइड बराबर आएगा तो हमको बोल देंगे कि वो इक्विलेटरल ट्रायंगल होगा। लेकिन हमको इसमें क्या पता लगाना है, चेक करना है कि क्या ये आइसोसेलेस ट्रायंगल होगा या नहीं होगा। तो फॉर आइसोसेलेस ट्रायंगल की खास बात क्या होती है, फॉर आइसो मतलब आइसोसेलेस ट्रायंगल के लिए, आइसोसेलेस स्पेलिंग में मिस्टेक है तो देख लीजिएगा, ठीक है ना। आइसोसेलेस ट्रायंगल के लिए क्या होना चाहिए कंडीशन की कोई भी दो साइड का सम, कोई भी दो साइड जो होना चाहिए वो आपस में इक्वल होना चाहिए, सम नहीं, कोई भी दो साइड आपस में क्या होनी चाहिए, इक्वल होनी चाहिए। मतलब या तो किसके बराबर हो भाई, अगर एक कोई भी दो साइड अगर मैं निकालता हूँ, कोई भी दो साइड का जो डिस्टेंस निकालता हूँ, अगर दोनों साइड आपस में बराबर आ जाते हैं तो मैं बोल दूंगा क्या कि ये क्या हो जाएंगे भाई, आइसोसेलेस ट्रायंगल हो जाएंगे। तो आइसोसेलेस ट्रायंगल के, आइसोसेलेस ट्रायंगल के लिए क्या होगा कि तीनों साइड में कोई भी दो साइड आपस में अगर बराबर दिखा देते हैं तो आप क्या बोल सकते हैं कि ये ट्रायंगल कैसा है, आइसोसेलेस ट्रायंगल है। तो पहले साइड निकालते हैं, हम पहले क्या निकालेंगे भाई, यहाँ पे पहले हम निकालते हैं ए बी निकालते हैं, इसके बाद क्या निकालेंगे, इसके बाद हम निकालेंगे, पहले हम निकालते हैं यहाँ पर ए बी निकालते हैं, दूसरे बार में हम क्या निकालेंगे, बी सी निकालेंगे यहाँ पे, और तीसरे में हम क्या निकालेंगे, ए सी की वैल्यू निकालेंगे, ठीक है। तीसरे की में क्या निकालेंगे, ए सी का वैल्यू निकालेंगे। ए बी का वैल्यू निकालना है तो सबसे पहले ए और बी कोऑर्डिनेट को ले लो। यहाँ पे ए और बी ले रहे हो तो पहले ए आ रहा है तो इसको पहले एक्स वन मान लो और इसको मान लो वाई वन, इसको मान लो एक्स टू और इसको मान लो वाई टू। और फॉर्मूला लगा दो यहाँ पर, फॉर्मूला क्या होता है डिस्टेंस बिटवीन टू पॉइंट का, तो डिस्टेंस बिटवीन टू पॉइंट का फॉर्मूला क्या होता है, अगर मुझे निकालना है ए बी तो उसका फॉर्मूला हो जाएगा कितना, अंडर रूट में x two minus x one का होल स्क्वायर प्लस में y two minus y one का होल स्क्वायर। यही क्या होता है हमारे पास फॉर्मूला होता है। हम क्या करेंगे, इन सभी वैल्यू को मैं यहाँ पे रख दूंगा। तो अगर देखा जाए ए बी में, ए और बी में एक्स वन क्या है और एक्स टू क्या है, एक्स टू है हमारे पास सिक्स, तो सिक्स माइनस एक्स वन की वैल्यू कितना है यहाँ पे फाइव, इसका क्या कर देंगे whole square plus y two का वैल्यू कितना दिया है यहाँ पे चार दिया गया है, माइनस वाई वन की वैल्यू कितना दिया है यहाँ पे माइनस दो, और इसका क्या कर देंगे हम यहाँ पे स्क्वायर कर देंगे। तो अब यहाँ पर देखा जाए तो ए बी का वैल्यू यहाँ पर कितना आ रहा है, छः में से पाँच गया एक, और एक का स्क्वायर करेंगे तो एक ही आएगा प्लस में।
चार और माइनस इंटू माइनस मल्टीप्लाई करेंगे तो ये क्या बन जाएगा, प्लस बन जाएगा। और चार और दो कितना हो गया, छः हो गया, और छः का स्क्वायर करेंगे तो कितना हो जाएगा, छत्तीस हो जाएगा। इसका मतलब कि ये कितना आ रहा है, ए बी अंडर रूट में सैंतीस आ रहा है यहाँ पे, ठीक है। अब हम क्या कर लेते हैं, बी सी का वैल्यू चेक कर लेते हैं। तो बी सी का वैल्यू चेक कर लेते हैं, बी सी, बी पहले आ रहा है तो पहले इसको मानो आप एक्स वन और इसको क्या मान लो वाई वन, और सी ये आ रहा है तो ये एक्स टू मान लो और ये वाई टू मान लो, दोनों पॉइंट के बीच का डिस्टेंस निकाल दो भाई। यहाँ पर देखो X two minus X one, X two क्या है भाई, एक्स टू क्या है यहाँ पे, बी सी निकालना है तो एक्स टू क्या है हमारे पास सेवन है, तो यहाँ पर सेवन माइनस एक्स वन की वैल्यू यहाँ पर क्या है सिक्स है, तो सेवन माइनस सिक्स का होल स्क्वायर प्लस में Y two minus Y one, Y two क्या है यहाँ पर हमारे पास सेवन का माइनस टू, तो ये माइनस टू वाई टू है, माइनस वाई वन की वैल्यू कितनी है यहाँ पे फोर है, वाई वन की वैल्यू क्या है फोर, इसका स्क्वायर कर देंगे तो यहाँ पर क्या हो जाएगा हमारे पास, देखते हैं यहाँ पे सेवन माइनस सिक्स कितना हो जाएगा, वन का स्क्वायर करेंगे तो वन ही होगा, प्लस में माइनस टू माइनस फोर करेंगे तो माइनस सिक्स आएगा, माइनस सिक्स का स्क्वायर करेंगे तो कितना होगा छत्तीस हो जाएगा, तो इसका भी कितना आ गया यहाँ पे सैंतीस आ गया यहाँ पे, ठीक है। एसी निकाल के देख लेते हैं, एसी का वैल्यू कितना होगा, तो पहले यहाँ पर ए होगा, ए में मान लेते हैं ये एक्स वन वाई वन, इसके बाद ये एक्स टू वाई टू मान लेंगे, तो एसी का वैल्यू कितना हो जाएगा, एसी भी निकाल के देख लेते हैं, एसी भी निकाल के देख लेते हैं। दो साइड तो आपस में क्या आ गया, बराबर आ गया है। ए बी का वैल्यू भी कितना आ गया है, अंडर रूट में सैंतीस यूनिट आ गया है, और बी सी का वैल्यू भी कितना आ गया, अंडर रूट में सैंतीस आ गया है। एसी देख लेते हैं, एसी का वैल्यू कितना है, एसी का देखना है तो ए के कोऑर्डिनेट क्या दिया गया है यहाँ पे फाइव कमा माइनस टू, और सी के कोऑर्डिनेट क्या दिया गया है सेवन कमा माइनस टू। तो एक्स टू इसमें कितना होगा भाई, एक्स टू कितना है यहाँ पे seven, X two minus X one कितना है फाइव का होल स्क्वायर प्लस में वाई टू कितना है यहाँ पे minus two minus Y one की वैल्यू कितना है माइनस टू का होल स्क्वायर। तो ये कितना हो जाएगा भाई यहाँ पे सात में से पाँच गया दो, दो का स्क्वायर करेंगे तो कितना होगा चार प्लस में माइनस दो और माइनस माइनस मल्टीप्लाई कर देंगे अंदर, तो यहाँ पर क्या बन जाएगा प्लस बन जाएगा, और माइनस दो और प्लस दो क्या हो जाएगा जीरो हो जाएगा यहाँ पे, और जीरो का स्क्वायर करेंगे तो जीरो होगा। इसका मतलब कि ये कितना आ गया अंडर रूट में चार, इसका मतलब कि दो, ठीक है ना। तो हमको सिर्फ और सिर्फ कितने हमको साइड बराबर चाहिए आइसोसेलेस ट्रायंगल के लिए, तो फॉर आइसोसेलेस ट्रायंगल के लिए अगर हमारे पास तीनों साइड में से कोई भी दो साइड आपस में बराबर है तो हम लोग बोल देंगे कि जो ट्रायंगल है आपस में कैसा है, आइसोसेलेस ट्रायंगल है। तो मैं बोल दूंगा क्या कि जो पॉइंट ये हमारे पास क्या है भाई, hence hence the given triangle is the given the given triangle is the given triangle is an iso isosceles isosceles triangle. आ रही है बात समझ में? ये जो गिवन ट्रायंगल है कैसा ट्रायंगल है, आइसोसेलेस ट्रायंगल आपको दिया गया है, ठीक है ना। चलिए स्टूडेंट तो बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ। क्वेश्चन नंबर फाइव में क्या बोला जा रहा है यहाँ पर देखते हैं। इन अ क्लासरूम, एक क्लासरूम आपको फिगर आप NCERT में देख सकते हैं, ठीक है ना, फिगर भी आपको दिया गया है।
In a classroom four friend are seated at a point A B C D, ठीक है ना, चार फ्रेंड्स हैं और वो क्या है क्लासरूम में बैठे हुए हैं, ठीक है, और उनका पोजीशंस दिया गया है, कोऑर्डिनेट दिया गया है यहाँ पे। Champa and Chameli walk into the classes and on after observing for a few minute, ठीक है ना। चंपा और चमेली क्या करती है भाई, क्लास में इंटर करती हैं और कुछ मिनट बाद क्या करती हैं, ऑब्जर्व करती हैं। तो आगे, आगे क्या लिखा गया है, चंपा आस्क चमेली, चंपा क्या पूछती है चमेली से, do you think A B C D square, क्या जो ए और बी और सी डी जो बैठे हुए हैं चारों लोग, वो क्या मतलब कि स्क्वायर के वर्टिसेस पे बैठे हुए हैं, क्या वो स्क्वायर बना रहे हैं, हमको ये पता लगाना है। चमेली डिसएग्री कर गई। चमेली ने क्या किया, जो चंपा ने बात कही उसको क्या कर दिया भाई, साफ साफ नकार दिया, डिसएग्री कर दिया। तो using distance formula, distance formula की मदद से हमको पता लगाना है कि कौन सही है, चंपा सही है या चमेली सही है। चंपा क्या बोल रही है कि जो चारों लोग बैठे गए हैं A B C D classroom में, वो एक स्क्वायर बना रहे हैं, ठीक है ना। और चमेली क्या कर रही है, उस बात को डिसएग्री कर दे रही है, बिल्कुल उसके बाद से क्या कर दे रही है, नकार दे रही है। तो देखो यहाँ पर क्या है हमारे पास क्वेश्चन में, देखो अगर ध्यान से तो पॉइंट ए यहाँ पर दिया गया है, ठीक है ना, पॉइंट ए दिया गया है, यहाँ पर क्या है भाई, पॉइंट बी है, ठीक है, यहाँ पे पॉइंट क्या है, सी है, और यहाँ पे पॉइंट मान लेते हैं डी है यहाँ पे, ठीक है ना। तो एक कोऑर्डिनेट कितना दिया गया है, एक कोऑर्डिनेट कितना दिया गया है यहाँ पर, तो अगर ध्यान से देखा जाए तो तीन यूनिट चलेंगे एक्स एक्सिस पे और चार यूनिट चलेंगे वाई एक्सिस पे, तो इसका कोऑर्डिनेट क्या हो जाएगा, तीन कामा चार हो जाएगा, ठीक है। और बी के कोऑर्डिनेट कैसे पता लगाएंगे, तो बी के कोऑर्डिनेट चलिए पहले एक्स एक्सिस पे, तो एक्स एक्सिस पर चलेंगे हम लोग यहाँ पे सिक्स यूनिट और वाई एक्सिस पे चलेंगे सेवन यूनिट, तो इसका कोऑर्डिनेट का पोजीशन क्या हो जाएगा, सिक्स कामा सेवन हो जाएगा, ठीक है। अच्छा, डी सी का कोऑर्डिनेट क्या हो जाएगा, सी के कोऑर्डिनेट क्या हो जाएगा यहाँ पे, तो सी के जो कोऑर्डिनेट्स हो जाएंगे हमारे पास वो नाइन यूनिट चलेंगे एक्स एक्सिस पे और फोर यूनिट चलेंगे वाई एक्सिस पे, मतलब नाइन कामा फोर। पहले हम एक्स एक्सिस पे चलते हैं, इसके बाद कहाँ पे चलते हैं, वाई एक्सिस पे चला जाता है। और डी के कोऑर्डिनेट क्या होगा, जल्दी बताओ, डी के कोऑर्डिनेट क्या होंगे, तो डी के कोऑर्डिनेट क्या हो जाएंगे, सिक्स यूनिट चलेंगे एक्स एक्सिस पे सिक्स यूनिट और एक यूनिट चलेंगे वाई एक्सिस पे, तो कितना हो जाएगा सिक्स कॉमा वन। ये सभी के सभी क्या है आपके पॉइंट्स दिए गए हैं, ठीक है ना। तो मैं क्या करता हूँ, इन सभी पॉइंट्स को क्या कर देता हूँ आपस में मिला देता हूँ। तो ये लीजिए, हमने क्या कर दिया, इन सभी पॉइंट को आपस में क्या कर दिए, मिला दिए, ठीक है ना। तो आपको बताना है कि ए बी सी डी क्या ये स्क्वायर में बैठे हैं या नहीं बैठे हैं, मतलब स्क्वायर फॉर्म कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। अब देखो भाई, चंपा ने बोला है तो हमको क्या करना पड़ेगा कि उसकी बात को प्रूफ करना पड़ेगा, उसकी बात को प्रूफ करना पड़ेगा कि A B C D square बना रहे हैं या नहीं बना रहे हैं। तो स्क्वायर के लिए, फॉर स्क्वायर के लिए अगर बात किया जाए तो स्क्वायर के लिए क्या होगा सॉल्यूशन, यहाँ पे हम बात करते हैं।
तो स्क्वायर हम कब बोल सकते हैं, हम स्क्वायर कब बोल सकते हैं, जब क्या हो दिया गया हो, चारों साइड्स क्या हो आपस में इक्वल हो। तो हम लोग को क्या प्रूव करना पड़ेगा फॉर स्क्वायर के लिए, A B is equal to A B is equal to B C is equal to A B is equal to B C is equal to C D is equal to D A, क्या करना पड़ेगा, प्रूफ करना पड़ेगा। अगर आप इतना प्रूफ कर देते हो, अगर आप इतना प्रूफ कर देते हो तो भी हम स्क्वायर नहीं बोल पाएंगे। ऐसा क्यों? क्योंकि हो सकता है ये रोम्बस भी हो, क्योंकि रोम्बस के भी साइड आपस में क्या होती है, चारों इक्वल होती हैं। तो उसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, इनके डायगोनल को भी क्या करना पड़ेगा, चेक करना पड़ेगा। मतलब कि इसके बाद हमको क्या करना पड़ेगा, एडी निकालना पड़ेगा, एडी निकालना पड़ेगा। इनके डायगोनल के भाई, इनके डायगोनल क्या होने चाहिए आपस में, बराबर होने चाहिए ना। क्यों भाई, स्क्वायर क्या होता है आपका, एक स्क्वायर क्या होता है आपका, एक पैरेललोग्राम होता है जिसके डायगोनल क्या करते हैं आपस में इक्वल होते हैं, ठीक है ना, बाइसेक्ट भी करते हैं। तो हमको इतना चीज़ें के बारे में बताना पड़ेगा, ठीक है। तो बताते हैं क्या करते हैं भाई, बताते हैं। सबसे पहले मैं क्या करूंगा, ए बी निकालूंगा यहाँ पे, तो समय तो लगेगा, आप लोग भी साथ साथ निकालते रहिए। ए बी निकालेंगे, ए बी निकालेंगे यहाँ पे, तो ये एक्स वन हो जाएगा और ये वाई वन हो जाएगा, ये एक्स टू हो जाएगा और ये वाई टू हो जाएगा, ठीक है ना। तो फार्मूला लगा देंगे। फार्मूला क्या होता है, एक्स टू, एक्स टू कितना है सिक्स माइनस एक्स वन की value three, X two minus X one का whole square plus Y two minus Y one का होल स्क्वायर। तो ए बी कितना हो जाएगा यहाँ पे, मैं यहाँ पे डायरेक्ट कर देता हूँ। ए बी कितना हो जाएगा, छः में से तीन गया कितना हो जाएगा तीन, और तीन का स्क्वायर करेंगे तो कितना हो जाएगा नाइन प्लस में सात में से चार गया तीन, तीन का स्क्वायर करेंगे तो कितना होगा नाइन, तो ये कितना हो गया हमारे पास अंडर रूट में अट्ठारह यूनिट आ गया, ठीक है। ए बी निकाल लिए। अब क्या निकालना है मुझे, बी सी निकालना है, तो बी सी के लिए निकाल लेते हैं भाई बी और सी, बी और सी। तो जब बी सी निकालना है तो अब इसको क्या मान लेंगे, एक्स वन, इसको मान लेंगे वाई वन, इसको मान लेंगे एक्स टू और इसको क्या मान लेंगे वाई टू। तो फार्मूला लगा देंगे यहाँ पर, कौन सा distance formula, बी सी के बीच का डिस्टेंस निकालना है तो distance formula लगा लेंगे, क्या हो जाएगा X two minus X one का होल स्क्वायर प्लस में Y two minus Y one का होल स्क्वायर। तो कितना हो जाएगा यहाँ पे, नौ में से हो गया तीन, तीन का स्क्वायर करेंगे तो कितना हो जाएगा नौ प्लस में सात में चार गया तीन, और तीन का स्क्वायर करेंगे तो कितना हो जाएगा नाइन। इसको भी आप लोग सॉल्व करोगे तो कितना आ जाएगा अठारह आ जाएगा, ठीक है। कहीं ना कहीं चंपा का बात क्या हो रहा है, सही हो रहा है ऐसा लग रहा है, ठीक है। देखते हैं और निकालते हैं, सी डी निकालते हैं भाई। सी डी कितना होगा यहाँ पे, तो सी डी, सी डी क्या है भाई, सी और डी ये है, तो पहले सी आ रहा है तो इसको हम पहले एक्स वन मान लेंगे और ये वाई वन मान लेंगे, इसको मान लेते हैं एक्स टू, इसको मान लेते हैं वाई टू। तो फार्मूला लगा देंगे X two minus X one का होल स्क्वायर, एक्स टू क्या है हमारे पास सिक्स है, माइनस एक्स वन क्या है हमारे पास नाइन है, इसका स्क्वायर कर देंगे प्लस में Y two minus Y one का whole square, Y two one minus Y one का होल स्क्वायर जब लिख देंगे, सॉल्व करेंगे कितना होगा, नौ में छः गया तीन, तीन का स्क्वायर करेंगे तो कितना हो जाएगा नाइन प्लस में वन माइनस फोर कितना होगा माइनस थ्री, माइनस थ्री का स्क्वायर करेंगे तो कितना होगा उसका भी नाइन होगा। इसका मतलब कि इसका मतलब क्या, इसका मतलब चंपा सही हो रही है क्या? देखते हैं यहाँ पे A B B C C D निकाल दिए हैं, ए डी भी निकाल देते हैं। ए डी, अ, क्या निकाला, डी ए, क्या निकालना है, डी ए की वैल्यू निकालना है। तो पहले डी आ रहा है तो इसको आप मान लो क्या, आप इसको मान लो आप एक्स वन, इसको वाई वन, और इसको क्या मान लो, इसको मान लो आप एक्स टू, और इसको क्या मान लो वाई टू। तो क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा भाई, देख लेते हैं क्या हो जाता है। X two minus x one का होल स्क्वायर, एक्स टू क्या है थ्री माइनस एक्स वन क्या है सिक्स, इसका होल स्क्वायर प्लस में वाई टू कितना है फोर माइनस वाई वन कितना है वन, इसका होल स्क्वायर करेंगे, सॉल्व करेंगे। थ्री माइनस सिक्स कितना हो जाएगा माइनस थ्री, माइनस थ्री का स्क्वायर करेंगे तो कितना हो जाएगा प्लस में nine, plus four minus one three, three का स्क्वायर करेंगे तो कितना होगा नौ, इसका मतलब ये भी कितना आ गया अट्ठारह आ गया। ठीक है, मतलब कि चारों साइड आपस में क्या आ गए बराबर आ गए, चारों साइड आपस में क्या आ गए बराबर आ गए। तो यहाँ पर तो ये क्या है, चारों साइड आपस में बराबर हो गए, तो इतने से काम तो चलेगा नहीं, हमें और क्या निकालना पड़ेगा, मुझे निकालना पड़ेगा इनके डायगोनल देखना है, डायगोनल आपस में बराबर आ रहे हैं या नहीं आ रहे हैं। तो अगर मैं निकालूं यहाँ पर डायगोनल कौन सा ले लेता हूँ, बी डी निकालता हूँ, चाहे मैं डायगोनल क्या ले लूँ, यहाँ पर डायगोनल मुझे क्या निकालना पड़ेगा ए डी, अरे यार ये डायगोनल ए डी थोड़े ही है, ठीक है ना, मुझे डायगोनल भी निकालना पड़ेगा इनके, डायगोनल निकाल लेते हैं भाई, सबसे पहले निकाल लेते हैं बी डी, और किसके बराबर प्रूफ करना पड़ेगा, ए सी के बराबर प्रूफ करना पड़ेगा। देखते हैं अगर बराबर आ जाता है, प्रूफ थोड़ा ही करना है हमको, तो क्या करना है, चेक करना है ना कि चारों लोग आपस में क्या है, स्क्वायर में बैठे हुए हैं या नहीं बैठे हुए हैं। तो ठीक है, बी डी निकालते हैं यहाँ पर, तो बी डी कितना हो जाएगा, B D is equal to under root में बी कहाँ पर है भाई, बी यहाँ पर है, इसको मान लो आप एक्स वन, इसको मान लो आप वाई वन। अब तो आप लोग एक्सपर्ट हो गए होंगे। डी क्या हो जाएगा ये एक्स टू और ये क्या हो जाएगा वाई टू। तो बी डी निकालेंगे यहाँ पे, बी डी तो कितना हो जाएगा भाई यहाँ पे x two minus x two minus x one का होल स्क्वायर प्लस में y two minus y one का होल स्क्वायर, तो ये कितना हो जाएगा यहाँ पे six minus six zero, zero का स्क्वायर कर देंगे तो जीरो ही आएगा, प्लस में seven minus one six, six का स्क्वायर करेंगे सेवन मतलब one minus seven minus six minus six का स्क्वायर करेंगे तो कितना होगा छत्तीस, इसका मतलब ये क्या आ गया अंडर रूट में छः, अंडर रूट में छत्तीस, इसका मतलब छः यूनिट यहाँ पे आ गया। बी डी निकाल दिया, अब इस पर क्या करेंगे ए सी निकाल देंगे, तो ए सी कितना आ जाएगा देख ही लेते हैं, अब तो देख ही लेते हैं, सब कुछ तो हो गया। ये क्या है एक्स वन है, ये क्या है वाई वन है, ये है हमारे पास एक्स टू, ये है हमारे पास वाई टू। फॉर्मूले पर रख देंगे यहाँ पे x two minus x one का होल स्क्वायर प्लस में y two minus y one का whole square. Oh my god, oh my god, यहाँ पर क्या आ गया, यहाँ पे क्या आ गए, इनके डायगोनल भी आपस में क्या आ गए बराबर आ गए, और इन सभी के साइड्स जो आ गए आपस में भी ये भी क्या आ गए बराबर आ गए। मतलब हम यहाँ पे ताल ठोक के बोल सकते हैं क्या, कि चंपा क्या है, सही है। चंपा क्या है भाई, सही है। तो हम यहाँ पे बोल सकते हैं क्या कि hence A B C D forms a, hence A B C D form, क्या फॉर्म कर रहे हैं भाई, फॉर्म अ स्क्वायर। ये क्या फॉर्म कर रहे हैं, स्क्वायर फॉर्म कर रहे हैं, मतलब बोल सकते हैं क्या, Champa is correct, Champa is correct. यहाँ पर कौन सही है भाई, चंपा सही है। चंपा को देखते ही लग गया होगा क्या कि चारों लोग जो क्लासरूम में बैठे हैं वो स्क्वायर बना रहे हैं, ठीक है। चलिए तो क्वेश्चन नंबर फाइव भी हम लोगों ने सॉल्व कर लिए। अब बचता है question number six, question number seven, question number eight की तरफ। So please let me wipe this off. So before let me wipe this off, please take an screenshot.